हेलो गाइस, आप सबका स्वागत है At mix में। आशा करता हूँ आप और आपके पेट्स हेल्दी होंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं miniature pinscher के Top 10 Facts के बारे में। तो इस वीडियो के साथ जुड़े रहिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए जानते हैं इन डॉग के कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट के बारे में। ये डॉग ब्रीड को ओरिजिनली ब्रीड किया है जर्मनी में और इन डॉग ब्रीड को पुराने समय में हंट करने के लिए यूज़ किया जाता था होम्स एंड स्टेप्स में। Number 1, not a Doberman. कई सारे लोग इनकी अपीयरेंस के कारण धोखा खा जाते हैं और समझते हैं कि ये डॉबरमैन से स्मॉल साइज़ के, यानी डॉबरमैन की तरह ही दिखते हैं। इसलिए कई सारे लोग ऐसे गलत फहमी में रहते हैं कि ये डॉबरमैन सी है लेकिन हाइट छोटी रह गई है फिर स्मॉल साइज़ में। ऐसा नहीं है, ये डॉग ब्रीड उनसे काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है और उनसे काफ़ी ज़्यादा पुराने डॉग ब्रीड है। बढ़ते हैं सेकंड फैक्ट की तरफ, king of toys. Miniature pinscher को किंग ऑफ टॉयज़ भी कहा जाता है क्योंकि ये डॉग ब्रीड का जो अपीयरेंस है, सेल्फ अश्योर्ड एटीट्यूड है, इसके कारण इन डॉग ब्रीड को किंग ऑफ टॉयज़ भी कहा जाता है। मिनपिन काफ़ी ज़्यादा फियरलेस है, एनर्जेटिक है and alert companion dog breeds होते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा एंजॉय करते हैं कंपनी उनके फैमिलीज़ के साथ, ज़्यादातर टाइम स्पेंड करना उनको पसंद होता है। और इनको किंग ऑफ टॉयज़ उनके किंग कॉम्प्लेक्स की वजह से ही नहीं, साथ साथ इनकी जो, अ, लव्स है टूवर्ड टॉयज़ उनके कारण भी कहा जाता है। Number 3, giant personality. लोग इन डॉग ब्रीड को स्मॉल डॉग ब्रीड नहीं कहते नॉर्मली क्योंकि इनके जो एक्शंस है वो वैसे नहीं है। ये डॉग ब्रीड काफ़ी ज़्यादा फियरलेस है, एनर्जेटिक है और अपने से बड़े डॉग ब्रीड को भी कम्पीट करने की शक्ति रखते हैं और ये भी आपके होम की प्रोटेक्शन के लिए कुछ भी कर सकते हैं। इसलिए इन डॉग ब्रीड को एज अ वॉच डॉग भी रखा जाता है। Number 4, intelligent. Intelligent के मामले में डॉग ब्रीड काफ़ी ज़्यादा अलर्ट होते हैं। आप इनको जो भी टास्क देते हो, जो भी जॉब देते हो, वो ज़रूर से कंप्लीट करते हैं। काफ़ी रेयर केस में देखा गया कि इनका अटेंशन नहीं होता, लेकिन ऐसे नॉर्मली जिस भी केसेस की बात करें हम, उनमें ये डॉग ब्रीड काफ़ी ज़्यादा खरे उतरे हैं। यानी हर जॉब में, जैसे कि अगर वॉच डॉग हो, जो भी ट्रेनिंग दे रहे हो, टिप्स दे रहे हो, ट्रिक्स सिखा रहे हो, उन सब में ये खरे उतरते हैं। नंबर 5, हिस्ट्री। हिस्ट्री की बात करें तो ये डॉग ब्रीड को जर्मन के बाहर कोई भी जानता नहीं था पहले के समय में, यानी 1900 तक इन डॉग ब्रीड को कोई जानता ही नहीं था कि ऐसी कोई डॉग ब्रीड है। 1925 में जब इन डॉग ब्रीड का एक इसी में रजिस्टर हुआ, यानी पहचाना गया, उसके बाद से ये डॉग ब्रीड काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुई और आज के ज़माने में ये डॉग ब्रीड काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो चुकी है, इसलिए ये वर्ल्ड वाइड पॉपुलर है। नंबर 6, एक्टिव। जैसे कि आप इनको डॉग ब्रीड को देख सकते हो कि ये काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है, इनको अलग-अलग टास्क परफॉर्म करना काफ़ी ज़्यादा पसंद होता है, इसलिए इनको दिन में कम से कम 1 घंटे की एक्सरसाइज तो ज़रूर दे। भले ही ये स्मॉल साइज़ के होते हैं, लेकिन अगर आप इनको एक्सरसाइज कराते हो, अलग-अलग टास्क परफॉर्म करते हो तो इनको काफ़ी ज़्यादा पसंद होता है, ये काफ़ी ज़्यादा एक्टिव होते हैं। और अगर आपके घर के पास गार्डन हो तो ये डॉग ब्रीड को गार्डन में खेलना काफ़ी ज़्यादा पसंद भी होता है।
Number seven, not for new owners. ये डॉग ब्रीड न्यू ओनर्स के लिए इतने अच्छे कंपेबिलिटी डॉग ब्रीड नहीं है, क्योंकि ये डॉग ब्रीड के जो पॉजिटिव नेचर है toward food and toward toys, ये आपके लिए थोड़ा सा नया होगा तो आपको संभालने में थोड़ी मुश्किल हो सकती है। और इनको अगर प्रॉपर ट्रेन ना करो तो इनमें भी एग्रेसिव नेचर देखा गया है, इसलिए ये dog breed first time owners के लिए नहीं है। नंबर एट, साइज़। साइज़ के मामले में इन डॉग ब्रीड की जो हाइट है वो टेन से ट्वेल्व इंचेस के बीच में होनी चाहिए, ये एक परफेक्ट हाइट रहेगी। और जो वेट की बात करें तो फोर से फाइव के जी वेट होना चाहिए बोथ मेल एंड फीमेल में। Number nine, from which breed they belong. ये डॉग ब्रीड कौन से ब्रीड से बिलोंग करते हैं? जैसे कि मैंने बताया कि डॉबरमैन से ज़रा भी नहीं होते, यानी जो डॉबरमैन पिनिशर है उनसे इनका कोई भी ब्लड का रिलेशन नहीं है। ये डॉग ब्रीड के जो एंसिस्टर है वो है old German pinscher, Italian greyhound, Manchester terrier, ये सब इन डॉग ब्रीड के एंसिस्टर है। नंबर टेन, ग्रूमिंग। ग्रूमिंग के मामले में इन डॉग ब्रीड को दिन में सिर्फ अगर आप एक बार ग्रूमिंग करते हो तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा भी रहता है और इन डॉग ब्रीड की जो स्किन है, कोट है, वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा भी रहता है। दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो मिन पिन के बारे में, यानी miniature pinscher के बारे में। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। ऐसी ही वीडियो कोई और डॉग ब्रीड पे चाहिए तो हमें ज़रूर से कमेंट करके बताएं। मिलता हूँ आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thank you for watching.